नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ redmi 10 mobile में आप यहाँ पे एप्लीकेशन हाइड कैसे कर सकते हैं अपने फ़ोन से। तो app hide करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको ऐप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आपको ऐप लॉक का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और इसको टर्न ऑन पे क्लिक कर देंगे। जब टर्न ऑन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पासवर्ड डालने का ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है, पैटर्न। तो अगर आपको यहाँ पे पैटर्न नहीं ड्रॉ करना है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो पैटर्न पिन पासवर्ड आप चूज़ कर सकते हैं, क्या आपको लगाना है यहाँ पे। तो मैं पैटर्न पे ही रहने दूंगी और अपनी पसंद का एक पैटर्न ड्रॉ कर लूँगी। दोबारा से ड्रॉ करना है ताकि कंफर्म हो जाए। इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और इसके बाद यहाँ पे आपको जो एम आई अकाउंट है वो आप ऐड करना चाहते हैं तो ठीक है, अदरवाइज़ not now पे क्लिक कर देंगे और वेट कर लेंगे। इसके बाद not now पे क्लिक करेंगे और ये आपको यहाँ पे इतनी एप्लीकेशन लॉक करने के लिए सजेस्ट कर रहा है। अगर आपको इसमें से कोई एप्लीकेशन लॉक करनी है उसे छोड़ देंगे, यूज़ ऐप लॉक पे क्लिक कर लेंगे, अदरवाइज़ ऐसे अनचेक कर देंगे ताकि ये सारे लॉक ना हो और आप ऐप लॉक यूज़ कर लेंगे। ठीक है, इस पे जाने के बाद यहाँ पे आपको हिडन ऐप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। हिडन ऐप पे आप ऐसे करके क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे जाने के बाद जो भी एप्लीकेशन आपकी हाइड हो सकती है वो सारी आ जाएंगी। तो यहाँ पे वो एप्लीकेशन आप क्लिक कर लेंगे इस टाइप से और इसके बाद बैक कर देंगे। तो दो एप्लीकेशन मैंने हाइड कर दी है। अब हाइड तो हो गई है यहाँ पे से, और अब उसको चलाना कैसे है, तो चलाने के लिए आप जो स्क्रीन है इस पे ऐसे करके पिंच करेंगे, ऐसे करके पिंच करना है। ठीक है, यहाँ पे जो भी आपने ऐप लॉक सेट कर रखा है वो डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं ये रहा आपका हिडन ऐप्स। आप एप्लीकेशन इस टाइप से आप ओपन कर लेंगे। ठीक है, तो इस टाइप से आप यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। और अगर आपको ये पता करना है कि ऐप अनहाइड कैसे करें तो इसके लिए भी एक अलग से वीडियो बना रखी है, चैनल पर विजिट करके देख लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।